कि इसके गाने में जहाँ गाली गलौज होगी साले को वहीं जाके लपड़ मार के आएँगे।
स्टैन पर हुआ अटैक। एमसी स्टैन जहाँ पर परफॉर्म करने वाले थे, वहाँ पर पहुँचे बजरंग दल के सदस्य। एमसी स्टैन इवेंट में मौजूद थे, स्टेज था, जनता थी, लेकिन एमसी स्टैन परफॉर्म नहीं कर पाए। बिग बॉस विनर को लेकर यह बड़ी खबर आ रही है Indore से। बिग बॉस जीतने के बाद एमसी स्टैन की पॉपुलैरिटी 100 टाइम्स ज्यादा बढ़ गई थी। एमसी स्टैन अगले कुछ महीनों के लिए पूरी तरह बुक थे, वो अलग अलग शहरों में परफॉर्म कर रहे थे। इसी बीच 17 मार्च को एमसी स्टैन को Indore शहर में परफॉर्म करना था। एमसी स्टैन के सारे फैंस वहाँ पर पहुँच चुके थे और एमसी स्टैन भी अपनी परफॉर्मेंस के लिए तैयार थे, लेकिन इसी बीच वहाँ पर बजरंग दल के सदस्य आ जाते हैं। स्टेज पर एमसी स्टैन के बजाय वो लोग चढ़ जाते हैं और वहाँ स्टेज पर चढ़कर वो खुलेआम कहते हैं कि एमसी स्टैन स्टेज पर आकर दिखाए, वो अपने पैरों पर वापस नहीं जा पाएगा और ये जहां जहां परफॉर्म करेगा वहां वहां जाकर हम इसे रोकेंगे। साथ ही स्टेज पर खड़े बजरंग दल के इन सदस्यों का गुस्सा देखकर साफ पता चलता है कि अगर इसी बीच एमसी स्टैन आ जाते तो शायद वो लोग वहीं पर एमसी स्टैन को पीट देते, इसीलिए एमसी स्टैन स्टेज पर गए भी नहीं और रिस्क नहीं ली, वो वहां से बिना शो किए ही निकल गए।
ये Indore की जनता, सभी लोग स्टोरी डालना, इंस्टा पे, फेसबुक, जहाँ जहाँ डालना हो कि इसके गाने में जहाँ गाली गलौज होगी साले को वहीं जाके लपड़ मार के आएँगे।
अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, बजरंग दल का मानना है कि एमसी स्टैन अपने गानों के जरिए अश्लीलता परोसता है, गंदी गालियाँ देता है औरतों के लिए, और इसी वजह से जो यूथ है उसे एमसी स्टैन खराब कर रहा है। इसीलिए Indore में एमसी स्टैन का ये शो नहीं होने दिया गया, वहाँ पर बजरंग दल के लोग पहुँच गए। हालाँकि स्टेज पर बजरंग दल के लोग जो कुछ कह रहे हैं, इस दौरान उन्होंने भी धमकी भरी लैंग्वेज में ही बात की है और उन्होंने भी गाली गलौज टाइप की ही बात की है। एमसी स्टैन ने बजरंग दल के इन सदस्यों को गुंडा बताया है और अपने सोशल मीडिया हैंडल से एक वीडियो शेयर किया है जिसमें साफ देखा जा सकता है कि स्टेज पर ये सभी लोग खड़े हैं और एमसी स्टैन परफॉर्म नहीं कर पाए हैं। एमसी स्टैन ने नाराजगी जताई है Indore पुलिस की सिक्योरिटी पर और कहा है कि पुलिस भी हमें सिक्योरिटी देने से चूक गई, क्योंकि जहाँ पर कॉन्सर्ट था, जहाँ पर मैं परफॉर्म करने वाला था, वहाँ अंदर तक स्टेज पर इन लोगों को कैसे पहुँचने दिया गया, ये साफ बताता है कि पुलिस अपने काम में चूकी है। ऑर्गेनाइजर्स ने भी सिक्योरिटी के ठीक इंतजाम नहीं किए।